The God's Palace Resort, Ganga facing restaurant, party house, destination wedding, 12,500 square feet में बिना पिलर बना भव्य हॉल, शानदार समारोह के लिए शानदार वेन्यू, हर किसी की पहली पसंद। निकट नानू की नहर, कावड़ मार्ग, सरधना, मेरठ।
भाजपा नेता विनीत अग्रवाल एक धार्मिक कार्यक्रम में शामिल होने पहुंचे, जहां उनके बोल बिगड़ गए। उन्होंने विवादित बयान देते हुए हिंदुओं से 5 बच्चे पैदा करने की अपील की है। विनीत अग्रवाल ने कहा कि अगर हिंदू 5-5 बच्चे पैदा नहीं करेंगे तो दूसरे पाकिस्तान की मांग होने लगेगी। इसलिए हिंदुओं से अपील है कि 5 बच्चे पैदा करें और उनको अलग-अलग क्षेत्र जैसे डॉक्टर, आर्मी मैन, नेता आदि में भेजें। विनीत अग्रवाल ने आगे कहा कि अगर हिंदुओं ने 5 बच्चे पैदा नहीं किए तो उनको भारी नुकसान होगा। कहा कि अगर हिंदुत्व है तो सर्व समाज है और अगर हिंदुत्व नहीं है तो कोई समाज नहीं है। इसलिए हम दो हमारे दो नहीं, हम दो हमारे 5 के सिद्धांत को अपनाएं। साथ ही ये भी कहा कि हमने अपनी सरकार से जनसंख्या नियंत्रण कानून बनाने की अपील की है। सुनिए विनीत अग्रवाल ने क्या कहा।
वह समाज के द्वारा खाटू श्याम जी के दरबार में पूजा की गई। खाटू श्याम जी को गोवर्धन का प्रसाद समर्पित किया गया, अर्पित किया गया। मेरा सौभाग्य है कि आज मुझे गोवर्धन पूजा के दिन भगवानों के भगवान बांके बिहारी श्याम खाटू जी के दर्शन करने का शुभ अवसर प्राप्त हुआ। इसके लिए मैं वैश्य समाज की इकाई सचिन अग्रवाल जी और महिला विंग की अध्यक्ष शालिनी अग्रवाल जी की संयुक्त टीम को बधाई देता हूं और जो आज इनकी नई टीम गठित हुई उसको बधाई देता हूं। ये बहुत अच्छा काम करे और वैश्य समाज के साथ साथ हिंदुत्व को साथ में लेकर चले। अगर हिंदुत्व है तो सब समाज हैं, अगर हिंदुत्व नहीं है तो कोई समाज नहीं है। तो मेरी यही इन दोनों से निवेदन है कि वैश्य समाज के सम्मान के साथ साथ हिंदुत्व का सम्मान आपके कण कण में और एक संदेश के साथ जाना चाहिए, क्योंकि महाराजा अग्रसेन जी के वंशज हैं। उनका एक ही नारा था, मैं एक मेरे 18। अगर मुसलमान कहता है मैं एक मेरे 3 मेरे 18, और मैं कहता हूँ हिंदू जाग जाओ, हम दो हमारे दो नहीं, अब हम दो हमारे 5 के सिद्धांत को अपनाओ। हिंदुओं से मेरा आह्वान है कम से कम 5 बच्चे पैदा करें। एक बच्चे को राजनीतिक ज्ञान, एक बच्चे को बचपन से अपनी बहन बेटी को सम्मान के लिए लोहा खरीदना सिखाए, एक बच्चे को IAS, PCS, doctor, engineer बना के अमेरिका, लंदन न भेज के भारत में रहने की शिक्षा दे। एक बच्चे को, आप कहोगे शारदा जी सारे बच्चे बांट दिए, व्यापार कौन करेगा? तो एक बच्चे को बचपन से व्यापार की शिक्षा दे और एक बच्चे को सेना में भेजे। नहीं तो अगर जिसका एक माँ का एक बेटा होगा, सेना में कौन जाएगा, देश की रक्षा कौन करेगा? इसलिए मैं कहता हूँ अपने हम दो हमारे दो, हम दो हमारे एक के सिद्धांत को ख़त्म करो, हम दो हमारे 5 के सिद्धांत को अपनाओ। और नहीं तो 25 साल के बाद बच्चे पूछेंगे आपसे, पापा ताऊ किसको कहते हैं, पापा मामा किसको कहते हैं, चाचा किसको कहते हैं, पापा ताई और चाची मौसी मौसा के रिश्ते ख़त्म हो जाएंगे। और फिर 25 साल के बाद भारत माता रोएगी, फिर दूसरे पाकिस्तान की मांग उठेगी। तो इसलिए इससे पहले ही हम दो हमारे पाँच को सिद्धांत को अपनाओ, नहीं तो मेरी सरकार से मांग है। आज बहुत पुण्य दिन है, आज गोवर्धन महाराज जी के गौ पूजा का, भगवान माता गौ को प्रणाम करके कहता हूँ, नहीं तो सरकार नियम बना दे, सौतेला व्यवहार ख़त्म करे और एक नियम बना दे, उनके भी दो हमारे भी दो। ये नहीं मुसलमान कहता है मैं एक मेरे तीन मेरे 18, और हिंदू कहता हम दो हमारे एक हमारे दो, नहीं। अब सौतेला व्यवहार ख़त्म करें, एक नियम बना दे और एक परिवार नियोजन का नियम बनाए, 2 और 3 से ज़्यादा नहीं। नहीं तो मेरा वैश्य समाज हिंदू समाज से आह्वान है, 5 बच्चे पैदा करें।
अभी के लिए इतना ही। हमारे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
वेलेंटिस, यहाँ कैंसर को मात देने में पूर्णतः सक्षम रेजिडेंट टोमोथेरेपी मशीन से इलाज किया जाता है। टोमोथेरेपी कैंसर रोगियों के लिए किसी वरदान से कम नहीं। कैंसर मरीजों के लिए समर्पित उत्तरी भारत का एकमात्र hospital Valentis, Mawana road, Mussoorie, Meerut.